Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं लेकर leetcode के आज का डेली प्रॉब्लम्स एंड ये Question जो है leetcode medium level question है। Question आसान है, अगर आप स्लाइडिंग विंडो टेक्निक को नहीं जानते हो, उतने बढ़िया ढंग से नहीं समझते हो, तो ये Question आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट सा फील होगा, बट हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे एंड सारा कुछ बेसिक से समझेंगे। ठीक है, Question पढ़ लेते हैं। Question क्या कर रहा है कि आपके पास जीरो इंडेक्स इंटीजर एरे है, सॉरी जीरो इंडेक्स एरे है, तो हाँ चलो इंटीजर ही एरे आपको मिलने वाला होगा इसमें, एंड आपके पास एक इंटीजर के भी दिया हुआ है। ठीक है, तो के बेसिकली क्या बोल रहा है कि आपको क्या करना है ना, K Radius एवरेज एरे बनानी है। ठीक है, और K Radius एवरेज एरे क्या होता है, तो K Radius एवरेज जो है एक सब एरे, ठीक है, जो सेंटर होगा इंडेक्स आई का। देखो ऐसा Question को ऐसा समझ लेते हैं, ये आपका एरे दिया हुआ है ना, ठीक है, तो हर एक इंडेक्स आई को एज ए सेंटर समझो, ये आपका सेंटर बना। K Radius, Question क्या लिखा है, K Radius, तो अगर आप देखो तो रेडियस क्या होता है, सर्कल में ये सेंटर और के लेंथ का रेडियस एस है, राइट। तो आपको यहाँ पे एरे एक तो फ्लैटन है, तो आपको K Radius कहने का मतलब यहाँ से के डिस्टेंस इधर, लेट सपोज अगर के इक्वल टू थ्री है तो के इक्वल टू थ्री, तीन, तीन एरे का एलिमेंट इधर लेंगे और तीन एरे का एलिमेंट इधर लेंगे, तो टोटल आपके पास इधर के और इधर के और ये बीच का एक सेंटर, तो टोटल आपके पास टू के प्लस वन एलिमेंट बनेगा एक विंडो में। ठीक है, अभी चलो विंडो हटाते हैं, एक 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 जो आपका K Radius एरे बन रहा है उसका एक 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 पार्ट में आपका टू के प्लस वन एलिमेंट बनेगा। आप समझ रहे हो टू के प्लस वन कैसे बना, के इधर के इधर और सेंटर पे एक एलिमेंट, ठीक है, तो टू के प्लस वन एलिमेंट। अब इसका लेना है आपको एवरेज, ये बनेगा, इसका लेंगे आप एवरेज, और ये K Radius एवरेज एरे का पहला एलिमेंट बनेगा। उसी तरीके से फिर आपका सेकंड वाला एलिमेंट को एज ए सेंटर समझ के आपको बनाना है, फिर इसका कुछ आएगा, फिर थर्ड वाले का आएगा, फोर्थ वाले का आएगा, इस तरीके से आपका कैलकुलेट होगा। तो जितने लेंथ का ये रहेगा एरे, आपका गिवन एरे रहेगा, उतना ही लेंथ का आपका ये आएगा, क्योंकि हम हर एलिमेंट को एज ए सेंटर समझ के हम K Radius फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। अगर हम Question को आगे ना पढ़ें तो भी आपके दिमाग में सबसे पहला सवाल ये आएगा कि जहां अगर के राइट साइड में या लेफ्ट साइड में एलिमेंट नहीं बन पाता है, K Radius एरे नहीं बन पाएगा उसके लिए, तो हम क्या करेंगे। तो उसका सवाल, उस सवाल का जवाब आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर ऐसा नहीं होता है तो उस केस में K Radius एवरेज आपको माइनस वन आपको देखना है। तो जाहिर सी बात है फर्स्ट एलिमेंट, ठीक है, फर्स्ट एलिमेंट लास्ट एलिमेंट का ऑब्वियसली मुझे लगता है वन ही, सॉरी माइनस वन ही होने वाला है, क्योंकि इन दैट केस अगर के, के आपका अच्छा के जीरो होगा तो नहीं आएगा, बट अगर के बड़ा है तो फर्स्ट एलिमेंट लास्ट एलिमेंट हमेशा माइनस वन आ जाएंगे ये सब। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको Question समझना है।
अब आपको एवरेज जब कैलकुलेट करना तो यहाँ पे आपको इंटीजर डिवीजन देखना है, राइट। इसका मतलब क्या है, जैसे कि अगर हम यहाँ पे देख रहे हैं तो 11 बाई फोर है, इसको 11 बाई फोर को आप 2.75 एरे में ना रखकर 2 रखोगे, ठीक है। तो आपको इस तरीके से देखोगे तो ये जो एरे बनेगा, आउटपुट एरे जो बनेगा, ये भी एक इंटीजर एरे ही बनेगा, इसमें कोई डबल फ्लोट जैसा आपको नहीं मिलने वाला। ओके, तो ये सब क्वेश्चन में आपका जो है पूछा जा रहा था और को क्या करना था ये क्वेश्चन के बारे में हो गया। अब हम लोग समझते हैं कि इसका बेसिकली लॉजिक क्या होगा, क्या जो है बेसिकली आप, आप अपना गलती आप समझ पाओगे इसमें, राइट। चलो समझो इस चीज़ को पहले। मानो कि एक, एक चीज़ तो पहले समझ लो कि जहाँ पे हम बात कर रहे हैं वो माइनस वन का केस नहीं, माइनस वन के केस को हमने कहीं हैंडल कर लिया, ठीक है। वो उसके बारे में हम लोग Code में जब जाएंगे तो समझ लेंगे कि उसके बारे में हम लोग कैसे हैंडल कर रहे हैं। माना कि हमारा जो एरे है फिलहाल, ठीक है, k equal to three, let suppose first वाले की बात करते हैं, और हमारा सेंटर अभी फिलहाल यहाँ पे आई पे हम बात कर रहे हैं, ये आपका सेंटर है एंड के इक्वल टू यहाँ पे थ्री है हमारे पास, राइट। तो अब हम क्या करने वाले हैं, थ्री यहाँ तक जाएंगे और ये थ्री यहाँ तक जाएंगे। इतना का मुझे, ठीक है, इतना का मुझे क्या चाहिए, एवरेज। और एवरेज क्या होता है, एवरेज क्या होता है, average equal to sum, total sum basically मैं बोल सकता हूँ, total sum by number of element. अब ये चीज आपको नंबर ऑफ एलिमेंट तो पता है, टू के प्लस वन, हमने ऊपर डिस्कस किया, के राइट साइड में, के लेफ्ट साइड में और सेंटर वन, तो टू के प्लस वन एलिमेंट। चूंकि ये पता है, अब हमें निक-, निकालना है क्या है, एवरेज निकालने के लिए सिर्फ हमें सम निकालने की जरूरत है, बाकी सारा तो फाइंड आउट हो रखा है, जो भी बाकी चीजें थी वो हो रखा है, हमें सिर्फ चाहिए सम। तो ये क्वेश्चन आपका सम पर जाके मिल गया, और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपने किए होंगे, अगर नहीं किए होंगे तो फिर भी हम लोग आगे यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। मैं आपको रेफरेंस बस देना चाह रहा हूँ कि एवरेज नहीं निकालना या सम निकालना, उसी को क्वेश्चन को बस आपको एक स्टेप आगे बढ़ाकर एक पॉइंट इसमें एक्स्ट्रा ऐड करके एवरेज का आपको दिया गया है सामने। तो क्वेश्चन ऑलरेडी जो है वो किसी दूसरे पेरेंट क्वेश्चन का ही है, ओके, तो कोई बात नहीं। अब इस टू के एलिमेंट का लेट सपोज आपने इसका सम निकाल लिया, यहाँ से आपने यहाँ तक ही ट्रेड किया, ठीक है, टू के प्लस वन लेंथ तक गए और इसका सम निकाल लिया, जिसका लेट सपोज सम वन है, ठीक है, सम, सम वन है इसका सम। अब, अब बताओ कि अगर मैं फिर नेक्स्ट विंडो में जाऊं, मैं कलर चेंज करके ऐड करता हूं आपको। अब जब ये सेंटर बनेगा तो के एलिमेंट इधर तो यहां तक आएगा और के एलिमेंट इधर तो यहां तक आएगा।
देखो इसलिए मैं हमेशा विंडो, हम लोग जब विंडो यूज करते हैं शब्द इसमें, तो देखो क्या हो रहा है, जब ये सेंटर था तो हमारा ये विंडो था, ठीक है। आप समझो ऐसे कि इस, इस ये लकड़ी का एक लॉग है, एक, एक तरीके का कुछ भी बना हुआ है और इस तरीके से रखा हुआ। आपने क्या किया, इसके इस सेंटर को, ठीक है, ये इसका जो सेंटर होगा उसको उठाया एक सेंटीमीटर आगे किया, तो पूरा ब्लॉक जो होगा वो एक सेंटीमीटर आगे हो जाएगा, समझ रहे हो। ये आपने इस बॉक्स को उठाया एक सेंटीमीटर सेंटर से, सेंटर से आपने इसको उठाया और इसको आगे किया एक सेंटीमीटर, तो क्या होगा, ये पूरा ब्लॉक एक सेंटीमीटर आगे होगा। मतलब जितना इधर से छोड़ेगा, ठीक है, इधर से जितना लीव करेगा उतना ही स्पेस इधर से ये कवर करेगा, राइट। और वो उतना ही होगा जितना आपने इसको सेंटर से मूव किया होगा, समझ रहे हो। तो उसी केस को यहाँ समझते हैं, यहाँ पे इतना ही एलिमेंट को ये बाहर करेगा जितना एलिमेंट को यहाँ से इंटर करेगा। अब जाहिर सी बात हमने एक एक स्पेस, एक एक एलिमेंट को मूव कर रहे हैं, तो एक एलिमेंट आपको यहाँ पे ऐड होगा और इधर से एक एलिमेंट आपका सब्ट्रैक्ट होगा, जो नया विंडो बनेगा उसमें। अब देखो ये आपको रिप्रेजेंटेशन आपको दिखा रहा होगा, एक क्लियर व्यू दे रहा होगा बिल्कुल। ये आपका ऐड हुआ और ये वाला सब्ट्रैक्ट हुआ। तो अब हम अगर इस पार्ट का सम निकालना चाहें तो हम फिर से क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक हम इटरेट करना होगा। लेकिन अगर आप ध्यान दो तो ये बीच का ये पॉइंट, ये पॉइंट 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 पॉइंट, ये जो पूरा एलिमेंट है उसका सम कहीं ना कहीं इस सम में ऐड है। तो इस सम में सिर्फ एक्स्ट्रा क्या है, तो ये वाला एलिमेंट एक्स्ट्रा है। तो अगर हम इस वाले को, अगर हम ऐसे देख रहे हैं सम वन क्या है, अगर हम इस पूरे का कॉमन सम देख लें तो ये आपका कॉमन हो जाएगा, कॉमन सम प्लस ये वाला एलिमेंट, ठीक है, इसको लेट सपोज आप ए रखो तो ए है, तो अगर हम ए को हटा दें यहाँ से सम वन माइनस ए तो हो जाएगा कॉमन सम, बीच वाला जो कॉमन पार्ट है। और कॉमन सम अगर मिल गया तो इसमें अगर हम ये न्यू एलिमेंट को ऐड कर दें यहाँ, ठीक है, ऐड कर दें नम्स ऑफ जो अभी आपका रहेगा यहाँ पे इंडेक्स, तो आपका इस विंडो का सम वन मतलब सम टू समझो आप निकल गया, ये सेकंड विंडो का आपका सम निकल जाएगा, समझ रहे हो। तो पॉइंट क्या बन रहा आपका, हर एक जब आप एक विंडो का आपने पहले विंडो का आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा दौड़ दौड़ के, मतलब पूरा टू के प्लस वन एलिमेंट तक आप जाओगे, ये दौड़ना हो गया आपका। उसके बाद आप रीयूज करोगे इस पार्ट का, इस पार्ट का आप रीयूज करोगे, ठीक है, इस पार्ट का आप रीयूज करोगे ऐसे, और इस पार्ट का रीयूज करने के बाद इसका सम हटा दोगे और यहाँ से नया एलिमेंट, मतलब जो रिमूव हुआ बेसिकली उसको हटा देना है, जो नया ऐड हुआ उसका ऐड कर लेना, ठीक है।
कुछ इस तरीके से ही है। आपके पास दस रुपया था, आपने दो रुपया इसको किसी को दिया और आपकी मम्मी ने आपको फिर से चार रुपया दे दिया, ठीक। तो सिंपल सा कहानी है, दस माइनस दो प्लस चार, जो बन के आया वो यहाँ पर है। तो वही चीज हो रहा, ये कॉमन सम था, उसमें दो रुपया घटा, चार रुपया नए नए ऐड हुआ, ठीक है। एक, एक सम में इस सम है, माइनस दो हुआ प्लस चार वो बारह है, तो जो है वो है। उसके बाद हम एवरेज आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो ये ट्रेड कैसे करेंगे हम लोग, किस तरीके से इसको बाहर भागने वाले लेकर। सबसे पहले तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं टू के प्लस वन तक, सॉरी टू के तक जा रहा हूँ। वो अब अभी तो आपने बोला टू के प्लस वन तक जा रहे हैं, तो मैं बोल रहा हूँ सिर्फ टू के तक मैं पहले गया। टू के प्लस वन से आपका सेंटर डिसाइड होना शुरू हो जाएगा। जब टू के प्लस वन एलिमेंट पे आप हैं तो इसका सेंटर कहीं ना कहीं यहाँ पे आईथ एलिमेंट जो कोई होगा वो बन रहा होगा, समझ रहे हो, ये ये सेंटर बन रहा होगा। अनटिल अनलेस आप टू तक, टू के तक होंगे तो कोई सेंटर नहीं बना होगा और सारे के लिए क्या होगा, आंसर माइनस वन रहा होगा। तो मैंने क्या किया, एक आंसर एरे बनाया है, मैं आपको साथ में साथ Code भी दिखाता हूँ तो अच्छा रहेगा। ये पहले साइज निकाल लिया, आंसर एरे बनाया जिसमें सबको माइनस वन से इनिशियलाइज किया। अब मुझे माइनस वन को झेलना, अलग से इसको Code करना, वो टेंशन खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि जहां पे ये एवरेज कैलकुलेट नहीं होगा वहां पे माइनस वन ऑलरेडी आ जाएगा, तो मुझे इसको अलग से मतलब हैंडल करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब दूसरा चीज़ ये है, लॉन्ग लॉन्ग आपको सम लेना है। ये मैंने बहुत सारे Question में ऑलरेडी डिस्कस किया है, इसका रीजन मैं बता दूं फिर से। Ten to the power five element है और आपके वैल्यू भी है टेन टू पावर फाइव तक जा सकते हैं। तो अगर मानो कि सारे एलिमेंट टेन पावर फाइव ही वाले रहे तो आपका इंट के रेंज से बाहर चला जाएगा सम, क्योंकि ten to power five into ten power five mean ten power ten, जो कि आपकी इंट के रेंज से जाहिर सी बात है बाहर है। तो आपको इंट यहाँ पे सम नहीं लेना है, ठीक है। तो लॉन्ग लॉन्ग आप करोगे, यहाँ पे ये चीज़ हो गई। ये चीज़ देखते हैं, ये चीज़ क्या है कि अब टू के तक बना ही नहीं, तो आपको ये चीज़ मैंने ऐसे पहले क्या किया, टू के तक ही ट्रेड किया, ठीक है। यहाँ तक है कि कोई भी आपका सेंटर अभी तक नहीं बना है, तो ये सम जो है ये बेसिकली ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया मैंने। अब एज सुन एज टू के पर आप जाओगे तो इसके कारण अब, अब ये पूरा का पूरा टू के प्लस वन लेंथ का एक विंडो बना, तो एक सेंटर यहाँ पे कहीं बनेगा बीच में, ठीक है। तो अब सेंटर डिसाइड करेंगे हम लोग ऐसे, देखो ये हो गया टू के प्लस वन से, ठीक है, जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग है तो ये टू के रहेगा। यहाँ से हमने इटरेट करना शुरू किया, नया एलिमेंट आया, इसको ऐड किया, इसको जैसे ही ऐड किया हमारा एक विंडो बन गया टू के प्लस वन लेंथ का। अब हमारा चाहिए एवरेज, तो average sum by total number of element, ये तो सिंपल है। अब हम जब सेंटर को डिसाइड कर रहे होंगे तो कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, कहीं पे इसका सेंटर आई होगा, ठीक है, ये के तक होगा और ये के प्लस वन पे जाओ होगा, ठीक है। और यहाँ से फिर या इसको ऐसे रखो, हटाओ, इसको इसको कट करता हूँ, हटाओ। ये आपका लेंथ, ये, ये समझो आई है तो ये आई प्लस वन होगा, आई प्लस टू होगा, dot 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 I plus K होगा। ये आई माइनस वन होगा, आई माइनस टू होगा, dot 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 I minus K होगा। अब इस आई प्लस के को मैं जे समझ लूँ, ठीक है, इस आई प्लस के को जे, या इसको आई को जे, चलो ठीक है रहने दो, अभी कंफ्यूज मत करना, थोड़ा सा मैंने ही गलत लिख दिया यहाँ पे। आई को जे से रिप्लेस कर देता हूँ। देखो वेरिएबल में कुछ रखा नहीं है, वेरिएबल बस एक नेम है, नाम है, जो आपका इक्वेशन जो बनेगा वही बनेगा, किसी भी वेरिएबल के साथ ले लो, ठीक है। तो हमने हमने माना कि सेंटर इसका जे है, ठीक है, हमारा सेंटर जो है वो जे है, तो J plus one, J plus two, J plus K तक आपका ये विंडो जाएगा, और इधर में आपको जे माइनस वन से जे माइनस के तक, उसके बाहर जितने भी एलिमेंट होंगे वो सब इस विंडो के पार्ट नहीं होंगे। अब जब हम इटरेट कर रहे हैं तो हमने क्या किया है, हमने इस जे प्लस के को आई लिख दिया, तो जब ये आई हो गया तो इसके बगल वाला element I minus one, I minus two, I minus three, I minus four, और ये आपका क्या बनेगा आई माइनस के, ठीक है। इसका आपको अगर आपको वेरिएबल में समझ नहीं आया तो आप एग्जाम्पल लेके देखना। आपका लेट सपोज हम यहाँ पे सेकंड एलिमेंट को ले रहे हैं और विंडो रख लेते हैं, जाहिर सी बात है के इक्वल टू वन ही रखते हैं, ठीक है। तो ये आपका थ्री और यहाँ पे वन, अगर हमने इसको जे रखा है, सॉरी आई रखा है, तो ये क्या हो जाएगा I minus one means I minus K, ये आई माइनस वन है ना, तो वही चीज़ हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। अब हमने यहाँ पे इसको आई जो है वो आगे लेके चल रहे हैं, तो आई माइनस के आपका सेंटर बनेगा। तो सेंटर पे हमने सेंटर पे हमने एवरेज को लगा दिया कि ठीक है इस इस सेंटर का एवरेज हमारा इतना है। और जब एवरेज कैलकुलेट हो गया, अब विंडो आगे बढ़ेगा तो इसका जो सबसे लास्ट एलिमेंट होगा, सबसे लास्ट एलिमेंट कौन होगा, ये आई माइनस के यहाँ पे है, तो ये वाला एलिमेंट, ठीक है, तो I minus two K, I minus two K, तो I minus two K element जो होगा उसको रिमूव करना है अगले विंडो में। तो ये अभी मैंने रिमूव कर दिया, रिमूव किया तो सम आपका वो कॉमन वाला सम रह गया। अगली बार जब भी आएगा तो फिर से यहाँ पे सम ऐड हो जाएगा, तो न्यू विंडो का सम आ जाएगा, और उसके बाद एवरेज कैलकुलेट करेंगे, फिर से पीछे एलिमेंट को रिमूव कर देंगे। तो इस तरीके से ये बारी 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 हर एक विंडो को कैलकुलेट करेगा, और यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपका बिग ओ ऑफ एन होगा। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो वही आपका बिग ओ ऑफ एन होगा, ठीक है। ये स्पेस की अगर लिख दें, ये टाइम लिख दें, तो दोनों यहाँ पे बिग ओ वन होगा, सॉरी बिग ओ एन होगा, राइट। तो जो आपको लग रहा था कि हर बार मुझे विंडो को इटरेट करना है, वो चीज़ें हमने स्लाइडिंग विंडो टेक्निक से इसको कम कर दी। हम लोग यहाँ पे जो ओवरलैपिंग सम है उसको बेसिकली यूज कर रहे हैं, उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं एंड आई होप कि आपके डाउट क्लियर हो गए, बट स्टिल अगर कोई डाउट बचता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में या डिस्कॉर्ड सर्वर का लिंक नीचे जो दिया होगा उससे आप जाकर उस पर जाकर आप ज्वाइन करके डिस्कस कर लेना। साथ ही साथ आप BinaryMagic डॉट इन इस साइट को, इस ब्लॉग पेज को आप बिल्कुल मिस मत करना। यहाँ पे हम लोग डेली कुछ ना कुछ ऐड कर रहे हैं। सिर्फ ब्लॉग पेज नहीं है, आपको एस टी एल सीट जो बेसिकली मैंने काफ़ी पहले से इसको बता रखा आप लोगों को, तो यहाँ पे एस टी एल के कंटेनर से रिगार्डिंग आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। और हम लोग चीज़ें इसमें ऐड करेंगे, तो जैसे ही टाइम मिलता है मैं इसको काम कर रहा हूँ इस पर अभी। ओके, तो इसको देख लेना, शेयर करना अगर आपको अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। चैनल पे नए हो तो Subscribe कर लेना, अगर नहीं Subscribe किया तो भी Subscribe कर लेना, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.